हेलो फ्रेंड्स, एक्सरसाइज 2.4 से क्वेश्चन नंबर 5 करेंगे। फैक्टराइज करना है, दो क्वेश्चन दे रखे हैं आपको। फर्स्ट पार्ट देखिए, four x square plus nine y square plus sixteen z square, ये तीन टर्म्स स्क्वायर में लिखी हुई हैं, plus twelve x y minus twenty four y z minus sixteen x z, और फिर आगे ये तीन टर्म्स लिखी हुई हैं। अब आप जब इसे ध्यान से देखोगे तो आपको ये एक आइडेंटिटी का एक्सपेंशन दिखेगा। ये आइडेंटिटी है a plus B plus C का होल स्क्वायर। इसमें छह टर्म्स आती हैं इसके एक्सपेंशन में, a square plus b square plus c square. यहाँ भी देखिए ये तीन टर्म स्क्वायर में लिखी हुई हैं, फिर plus two a b plus two b c plus two c a, ये ये तीन टर्म्स लिखी हुई हैं। तो इसको आपको इस फॉर्म में लेके आना है। फैक्टराइज करोगे तो आपको फैक्टर फॉर्म में लेके आना है। तो a plus B plus c whole square की फॉर्म में लाने के लिए आपको सिर्फ यहाँ ये जो आपको क्वेश्चन दे रखा है इसके अंदर ए बी सी की पहचान करनी है। ए बी सी की पहचान आपको होगी यहाँ से, ये जो पहले तीन टर्म्स दे रखी है ना स्क्वायर वाली, इनसे ही आपको ए बी सी मिल जाएंगे। आपको four x square nine y square plus sixteen z square को होल स्क्वायर की फॉर्म में लिखना है, और जो स्क्वायर के जो ब्रैकेट के अंदर आएगा वो आपके ए बी सी होंगे। तो यहां से शुरू करते हैं क्वेश्चन को। फोर एक्स स्क्वायर को आप किसका होल स्क्वायर लिखोगे? फोर का स्क्वायर रूट टू होता है और एक्स स्क्वायर का स्क्वायर रूट एक्स हो गया, तो इस फोर एक्स स्क्वायर को हम टू एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। अब ये जो स्क्वायर है ना, ये ये वाला स्क्वायर है, और जिसके नीचे नीचे का जो पार्ट है ना ये है ए, तो टू एक्स इसके अंदर ए है, यानी कि वो पहला नंबर है जो हमें इस ब्रैकेट के अंदर लिखना है। ऐसे ही अब यहाँ से हम सेकंड नंबर पता करते हैं। प्लस में नाइन का स्क्वायर रूट थ्री होता है और वाई स्क्वायर का स्क्वायर रूट वाई होता है, तो नाइन वाई स्क्वायर को हम लिख सकते हैं थ्री वाई का होल स्क्वायर, ये इसके बराबर होगा। फिर आगे बढ़ते हैं, सिक्सटीन जेड स्क्वायर, सिक्सटीन होता है फोर का स्क्वायर और जेड स्क्वायर होता है जेड का स्क्वायर, तो इसे हम ये लिख सकते हैं फोर जेड का होल स्क्वायर। तो यहाँ से ए और बी और सी ये तो मेरे को पता चल गई है, लेकिन क्वेश्चन में एक चीज़ ध्यान देने की और भी है, क्योंकि अगली वाली जो टर्म्स है ना इनमें ये दो टर्म्स नेगेटिव है। It means इन तीन में से कोई टर्म तो नेगेटिव है। वो यहाँ पे नेगेटिव इसलिए नहीं पता चल रही क्योंकि यहाँ पे ये स्क्वायर में है। अगर नेगेटिव होगा भी कोई यहाँ पे नंबर तो जो स्क्वायर में लिखा है वो तो पॉजिटिव ही होगा ना। वो आपको यहाँ देख के समझना होगा कि कौन सी वाली टर्म जो है इन तीनों में से नेगेटिव है। अब ये जो इसके आगे टर्म लिखी होती है ये वाली, ये होती है टू ए बी, ये होती है टू बी सी और ये होती है टू सी ए।
अब इनमें आप ये देखिए, जो नेगेटिव वाली टर्म्स है ना, ये माइनस ट्वेंटी फोर वाई जेड है और माइनस सिक्सटीन एक्स जेड है। इन दोनों में कॉमन चीज़ क्या है? कॉमन वेरिएबल यहाँ पे मेरे को जेड दिखाई दे रहा है, तो यानी जिस टर्म के अंदर जेड है ना, वही टर्म आपकी नेगेटिव है, वो टर्म इन दोनों को नेगेटिव बना रही है। तो इन तीनों में देखिए जेड कहाँ पे है, तो जेड है आपका यहाँ पे लास्ट वाली यानी कि थर्ड वाली टर्म में, जिसे हम सी बोल रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ आप इसमें माइनस लगा दोगे। तो मेरे को ए बी और सी बिल्कुल साफ साफ पता चल गए हैं। आगे मैं ये फिल करता हुआ चलूंगा। ये जो ट्वेल्व एक्स वाई अब लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है टू इंटू में ए बी। अगर अब मैं ए और बी की वैल्यू ये वाली भरता हूँ तो उनका प्रोडक्ट सेम यही आएगा। देखिए ये टू हो गया, ए की जगह टू एक्स फिल करेंगे और बी की जगह थ्री वाई फिल करेंगे। इनका प्रोडक्ट करें टू टू ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व और ये एक्स वाई हो गया। फिर मैं प्लस टू बी सी लिखूंगा, तो बी हो गया सेकेंड टर्म जो कि थ्री वाई है और सी हो गया minus four Z, minus four Z. इनका प्रोडक्ट करूंगा तो सेम यही आएगा, तीन दूनी छः और छः चौक चौबीस और प्लस माइनस माइनस चौबीस और ये वाई जेड। इसके बाद जो टर्म आती है वो है टू सी ए, सी यानी कि थर्ड टर्म, यहाँ जगह कम है यहाँ पे लिख देता हूँ टू सी यानी कि माइनस फोर जेड और इंटू में ए यानी कि टू एक्स। अब इनका प्रोडक्ट करेंगे तो सेम यही आएगा, फोर टू ज़ार एट, एट टू ज़ार सिक्सटीन और ये माइनस हो गया और ये एक्स और जेड हो गया। तो मेहनत आपको यहीं तक करनी है, ए बी सी तक। आगे तो फिर इनको देख के यहाँ पे कॉपी करना है। अब इनको आप ये जो तीन यहाँ पे स्क्वायर में लिखे हुए हैं, इनके अंदर में ये ए है, ये बी है, ये सी है, इनको ऐसे एक ब्रैकेट में लगा के होल स्क्वायर लगा दोगे, वो आपका आंसर है। तो टू एक्स प्लस में थ्री वाई और ये जो सी है ये नेगेटिव है तो इसे हम नेगेटिव लिखेंगे, माइनस फोर जेड और ये हो गया इसका स्क्वायर, होल स्क्वायर हो गया ये। अब क्योंकि ये स्क्वायर है यानी कि ये दो बार है, हमें तो फैक्टर निकालने हैं ना, तो ये दो फैक्टर्स लिखे हुए हैं तो इनको हम अलग अलग करके लिख देंगे। Two x plus three y minus four z एक बार और इंटू में two x plus three y और माइनस फोर जेड, ये इसके दो फैक्टर्स हो गए, ये इसका आंसर हो गया। अब इसी तरह से हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे। सेकंड पार्ट में और थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है क्योंकि इसमें रूट भी आ रहा है। Two x square plus y square plus eight z square, यहाँ तक यहाँ तक सिर्फ फोकस कीजिए आप, ये तो सिर्फ कॉपी है, इसमें ज़्यादा दिमाग लगाना ही नहीं पड़ेगा क्वेश्चन में। इन तीन टर्म को देखिए कि इनको आप किसके स्क्वायर की फॉर्म में लिख सकते हैं। टू एक्स स्क्वायर को मैं लिख सकता हूं अंडर रूट टू और x का होल स्क्वायर, क्योंकि अंडर रूट टू का स्क्वायर करेंगे तो टू हो जाएगा, root two into root two two हो जाएगा और एक्स स्क्वायर चाहिए तो ये एक्स का होल स्क्वायर हो गया। तो यहाँ ए तो मिल गया मेरे को, ए यानी कि first term root two x. अब बी पता करते हैं, बी यानी कि सेकंड वाली, ये y का स्क्वायर है ना, साफ साफ y का स्क्वायर है तो ये y का ही होल स्क्वायर है, तो अंदर में ये y और इसका होल स्क्वायर, तो b यहाँ पे y है। अब c पता करते हैं, यहाँ पे एट जेड स्क्वायर है। अब एट किसका स्क्वायर होता है, उसके लिए हम एट का स्क्वायर रूट निकाल लेंगे सिंपल। अगर हमें पता नहीं चल रहा तो एट का हम स्क्वायर रूट निकाल लेंगे। टू से करते हैं फोर आ गया, टू से किया टू आ गया, टू से किया वन आ गया। अब मैं एट का निकाल रहा हूँ स्क्वायर रूट, तो स्क्वायर रूट में दो चीज़ें बाहर आ जाती हैं रूट से, तो ये इन दो में से एक बाहर आ गया, ये टू अंदर ही रह गया, तो ये बराबर एट के होता है, तो इतना तो ये एट के बराबर है टू रूट टू, और z है तो यहाँ पे z लगा दिया और इसका होल स्क्वायर कर दिया, तो मुझे c भी मिल गया टू रूट टू और ये z। तो a और b c, a b c तो मेरे को पता चल गए हैं। अब आगे में ध्यान दीजिए, ये जो आगे टर्म्स लिखी हुई है ना, ये प्लस टू ए बी लिखा है, ये टू बी सी लिखा है और ये टू सी ए लिखा है। अब इनमें ये दो टर्म्स नेगेटिव की है, तो ये जो दो टर्म्स नेगेटिव की है ना, it means in A B C, ये जो ब्रैकेट के अंदर है, इनमें से कोई टर्म तो नेगेटिव की है। वो पता तब चलेगा जब हम यह ध्यान से देखेंगे कि जो नेगेटिव वाली टर्म्स है इनमें कौन सा वेरिएबल कॉमन है जो दोनों में है। तो वो है यहाँ पे x, यहाँ भी x है, यहाँ भी x है। इट मीन्स जिस टर्म के अंदर इन तीनों में से x है वही टर्म नेगेटिव है। तो यहाँ तो फर्स्ट वाली है ये रूट टू एक्स, तो इसमें मैं माइनस लगा दूंगा, यानी जो पहली मेरी टर्म है ये नेगेटिव है। बस इसके बाद और मेरे को अब कुछ नहीं करना, अब सिर्फ मेरे को कॉपी करना है। ये प्लस, ये टू, ये ए, एक की जगह पे लिखा जाएगा माइनस रूट टू एक्स और इसके साथ में बी, बी की जगह वाई, फिर प्लस में टू, फिर है ये बी सी, बी की जगह पे लिखा जाएगा वाई और सी की जगह पे ये टू रूट टू और ये जेड। फिर ये तीसरा है टू सी ए, टू का टू, सी की जगह पे यही टू रूट टू जेड और ए की जगह पे ये माइनस रूट टू एक्स। आप मल्टीप्लाई करके भी चेक कर लेना, यही आएंगे। दिखाई देता हूं यहाँ पे, ये माइनस का माइनस आ गया, ये टू रूट टू आ गया और ये एक्स वाई आ गया। अब टू टू ज़ार फोर और ये root two, four root two आ गया और ये वाई जेड आ गया। यहाँ पे टू टू ज़ार फोर और रूट टू और रूट टू टू हो गया, तो फोर टू ज़ार एट और ये माइनस और ये एक्स और जेड। यहाँ पे ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है आपको, यहाँ तो सिर्फ आपको कॉपी करनी है, सारा ध्यान यहीं पे लगा देना है। अब ब्रैकेट के अंदर में जो जो चीज़ लिखी हुई है ये आपका ए बी और सी है, तो इन्हें हम ब्रैकेट में लिख देंगे माइनस रूट टू एक्स प्लस में y और प्लस में ये टू रूट टू जेड। ये जो सारा एक्सपेंशन लिखा हुआ है ये a plus B plus C इसका होल स्क्वायर लिखा हुआ है। ये फैक्टर हो गया, क्योंकि दो फैक्टर है तो इन्हें हम दो बार करके लिख देंगे, minus root two x plus में वाई प्लस में टू रूट टू जेड और एक बार और minus root two x plus में वाई प्लस में टू रूट टू और ये जेड। ये इसके फैक्टर्स हो गए हैं। क्वेश्चन खत्म।